हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप पा सकते हैं अपनी कुंडली, वो भी पाँच साल की भविष्यवाणी के साथ, सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। या कुंडली पाने के लिए आप ज्योतिष डॉट कॉम पर जा सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर हम इनकी फिंगर्स की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, काफ़ी अच्छी लेंथ में नज़र आ रही हैं और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं, कुछ इस तरह की रेखाएं भी नज़र आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव मिलनसार स्वभाव का होगा। ऐसे नेटिव दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। सभी फिंगर्स के बीच में आपको अच्छे गैप नजर आएंगे, कुछ इस तरह के गैप इनकी सभी फिंगर्स के बीच में मौजूद हैं, जिसकी वजह से नेटिव काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही छोड़ते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव, थोड़ी इंडिपेंडेंट और खर्चीली नेचर भी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम थिकनेस की बात करें तो आप देख पाएंगे फिंगर्स थिक हैं, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टैमिना नेटिव के भीतर रहता है। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप इनकी तर्जनी उंगली को देखेंगे, काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी गुरु फिंगर यहाँ पर नज़र आ रही है। गुरु फिंगर का अच्छी थिकनेस में होना, अच्छी लंबाई में होना नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों को गाइड करने वाले होते हैं, दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड भी होते हैं। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देखेंगे इनकी शनि फिंगर बहुत अच्छी लंबाई में है, काफ़ी थिक है। ऐसे नेटिव जिनकी शनि फिंगर स्ट्रांग होती है काफ़ी मेहनती होते हैं। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं। एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर सूर्य फिंगर को देखा जाए तो आप देख पाएँगे सूर्य फिंगर लंबाई में अच्छी है और सूर्य फिंगर स्ट्रेट है। ऐसी सूर्य फिंगर का होना नेटिव को एक अच्छी पहचान सोसाइटी में दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति की क्रिएटिविटी का लेवल अच्छा रहता है और सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को थोड़ा रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे नेटिव को जीवन में रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे नेटिव कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहाँ पर लॉस के चांसेस हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीज़ों की तरफ़ भी कई बार नेटिव का रुझान देखने को मिलता है। मरकरी फिंगर को देखा जाए तो मरकरी फिंगर यहाँ पर थोड़ी सी लो सेट हो रही है। यहाँ पर अगर हम फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी। यहाँ पर आप देख पाएँगे इनकी मरकरी फिंगर बाकी की फिंगर्स के मुकाबले थोड़ा नीचे से शुरू हो रही है, जबकि इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और बृहस्पति फिंगर तीनों की तीनों काफी हाई सेट हैं। मरकरी फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ा शाई स्वभाव देता है, थोड़ी हेजिटेशन भरी नेचर ऐसे व्यक्ति की रह सकती है। लेकिन इनकी मरकरी फिंगर को देखेंगे तो आप देख पाएँगे यह फिंगर बहुत अच्छी लंबाई में है। इस फिंगर की लेंथ इनकी सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुँचती हुई आपको नजर आएगी। ऐसी लंबी मरकरी फिंगर का होना दर्शाता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे रहेंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग होता है। अपने जीवन में बिजनेस कर के माध्यम से अच्छी इनकम जनरेट कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो भी काम कम्युनिकेशन से जुड़े होते हैं वो मरकरी की वजह से आते हैं और जिनकी मरकरी फिंगर लंबी होती है ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स स्ट्रांग देखने को मिलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर आप देख पाएँगे इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है, यानी तर्जनी उंगली के नीचे का एरिया, यह वाला भाग काफी उभरा हुआ है। जिन लोगों का गुरु पर्वत इस तरह से उठा हुआ होता है ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, काफी अच्छी नॉलेज अपने जीवन में अर्जित करते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं और सोसाइटी में ऐसे व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद काफी अच्छी पहचान और काफी अच्छा मान सम्मान पाने लगते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे कुछ अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ इनके गुरु पर्वत पर नजर आ रही हैं।
इस तरह की रेखाएँ जब जीवन रेखा से या फिर मस्तिष्क रेखा से निकलकर गुरु पर्वत की तरफ़ बढ़ती हुई नज़र आए तो ऐसी रेखाएँ नेटिव को काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस दिलवाती हैं, खासतौर पर मिडिल एज के बाद ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ज़रूर कामयाब हो जाता है। शनि पर्वत की बात की जाए तो आप देख पाएँगे इनका जो शनि पर्वत का एरिया है दबा हुआ नज़र आ रहा है और यहाँ पर एक ब्लैक कलर का स्पॉट भी नज़र आ रहा है जिसका होना शनि पर्वत के ऊपर अच्छा नहीं माना जाता। शनि पर्वत का दबना और इस तरह के ब्लैक स्पॉट का यहाँ पर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में पहले हाफ़ तक, यानी लगभग 40 वर्ष की एज तक स्ट्रगल का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे व्यक्ति के करियर की शुरुआत में दिक्कतें आती हैं, उतार चढ़ाव काफ़ी अधिक होते हैं और ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में शुरुआती दौर में काफ़ी अधिक संघर्ष का सामना भी करना पड़ता है। अगर हम इनकी भाग्य रेखा को देखें तो आप देख पाएँगे इनके हाथ में जो भाग्य रेखा है मिडल से शुरू हो रही है, लेकिन आगे बढ़ती हुई यह रेखा स्ट्रेंथ गेन कर रही है। यहाँ से आप देखेंगे कुछ इस तरह की यह रेखा और यहाँ से यह रेखा आपको डबल होती नज़र आएगी। लगभग 40 के आसपास की एज से यह रेखा अच्छी स्ट्रेंथ में है। उससे पहले जीवन में उतार चढ़ाव रहेंगे, लेकिन 40 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति काफ़ी अच्छी इनकम जनरेट करने लगता है। ऐसे व्यक्ति का अगर बिज़नेस में चला जाए तो बिज़नेस जो है ग्रो करने लगता है। लगभग 40 की एज के बाद काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस के चांसेस इनकी जो यह भाग्य रेखा है इंडिकेट कर रही है। अगर हम इनकी सूर्य रेखा की और सूर्य माउंट की बात करें तो आप देख पाएँगे शनि की भांति सूर्य का जो एरिया यह भी हल्का सा दब रहा है और सूर्य माउंट का दबना जीवन में से यश को कम करता है। ऐसा व्यक्ति इनका सूर्य पर्वत दब रहा हो, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिलता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। लेकिन सूर्य रेखा मौजूद और वो भी मंगल के एरिया से ऊपर की तरफ़ बढ़ती हुई आप सूर्य रेखा इनके हाथ में देख पाएँगे। इस तरह की रेखा को पूर्व पुण्य रेखा कहा जाता है और हाथ में अगर किसी व्यक्ति के हाथ में पूर्व पुण्य रेखा इस तरह से मंगल से यानी आउटर मार्स एरिया से निकलकर सूर्य पर्वत तक पहुँच जाती है तो ऐसे व्यक्ति मिडल एज के बाद अपने पूर्व जन्मों के कर्मों की वजह से तरक्की और पहचान पाते हैं। तो इस रेखा का यहाँ पर होना काफ़ी पॉजिटिव फल व्यक्ति को ज़रूर देता है। अगर हम बात करें इनके बुध पर्वत की, भले ही यह माउंट हल्का सा लो सेट है, लेकिन यह माउंट आपको उभरा हुआ नज़र आएगा। यहाँ पर भी आपको रेखाएँ नज़र आएँगी जिन्हें हम मरकरी की लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएँ हाथ में हो तो नेटिव के बिज़नेस एक्यूमेन को यह काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती हैं। और यहाँ पर आपको कुछ खड़ी लाइनें, कुछ इस तरह की छोटी छोटी रेखाएँ भी नज़र आएँगी। बुध पर्वत के ऊपर ऐसी रेखाओं का होना हीलिंग लाइंस कहलाता है और हाथ में ऐसी रेखाएँ हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छे सलाहकार हो सकते हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाले होते हैं।
अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के माध्यम से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर भरपूर रहती है। ओवरऑल बुध पर्वत के ऊपर कोई भी पॉजिटिव चिन्ह हो, ऐसी खड़ी रेखाएँ हो तो ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स को काफ़ी अनहेंस करती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़कर दो भागों में बट रही है। यहाँ पर आकर आपको यह रेखा इस तरह की ब्रांच के ज़रिए एक वी टाइप का सिंबल बनाती हुई नज़र आएगी। इस तरह के चिन्ह को विष्णु चिन्ह कहा जाता है और हाथ में अगर किसी व्यक्ति के विष्णु चिन्ह बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस पाने में कामयाब रहते हैं। लेकिन यह प्रोग्रेस तभी मिल पाती है जब ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चले, सही रास्ते पर चलता हुआ धन कमाए। अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर यह चिन्ह बन रहा हो, गलत रास्ते से, फ्रॉड से, चीटिंग से, बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगता है तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं और तरक्की रुक जाती है। इसलिए जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा मैं यही सुजेस्ट करता हूँ कि हमेशा सही रास्ता इख्तियार करें और ईमानदारी से धन कमाएँ। आप यहाँ पर देखेंगे एक हल्की सी ओवरलैपिंग और वीकनेस आपको इनकी हार्ट लाइन में भी नजर आएगी। यहाँ पर यह रेखा आपको कुछ इस तरह से और यहाँ से यह थोड़ी सी वीकनेस और फिर से यह कंटिन्यू होती हुई। हार्ट लाइन में इस तरह की वीकनेस का यहाँ पर मौजूद होना 50 की एज के बाद नेटिव को कुछ हेल्थ से जुड़ी समस्याएँ दे सकता है। ऐसी रेखाओं का, ऐसी रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को 50 की एज के बाद ब्लड प्रेशर, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल जैसी समस्याएँ हो सकती हैं जिनकी वजह से कुछ देर तक हेल्थ प्रभावित रहे। अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें तो आप देखेंगे इनकी जो मस्तिष्क रेखा है चंद्र पर्वत की तरफ झुकी हुई नजर आ रही है। आपको दिखाना चाहूंगा ड्रॉ कर कर। यहां से शुरू होने वाली यह रेखा इस तरह से नीचे की तरफ झुक रही है और चंद्र पर्वत के ऊपर भी हमें एक तिल नजर आ रहा है। इस तरह से इस रेखा का झुकना ओवर इमेजिनेशन को, ओवर थिंकिंग को इंडिकेट करता है। ओवरऑल अगर यह रेखा की लेंथ को देखा जाए तो बहुत अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से नेटिव की मेमोरी अच्छी रहेगी। और ऐसे व्यक्ति कई बार पुरानी से पुरानी बातों को याद रखते हैं और बार-बार उन्हीं को याद करने की वजह से इन्हें बेचैनी और एंग्जाइटी हो सकती है। और दूसरी चीज़, अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करते हैं तो चंद्र पर्वत के ऊपर तिल का होना भी अच्छा संकेत नहीं होता, जिस वजह से थोड़ी डिप्रेशन या एंग्जाइटी की शिकायत ऐसे व्यक्ति को होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का तिल होना और कुछ रेखाएं, कुछ आड़ी रेखाओं का मौजूद होना। ऐसे व्यक्ति को चंद्र शांति जरूर करवानी चाहिए, तभी जाकर कुछ हद तक जो प्रॉब्लम्स हैं वो कम होती हैं। अदरवाइज यहाँ पर एंग्जाइटी की दिक्कत अधिक रहने की संभावना इनके इस फॉर्मेशन से, तिल की फॉर्मेशन से और इनकी माइंड लाइन के झुकाव की वजह से अधिक रहने की रहेगी। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करते हैं तो आप देख पाएँगे जीवन रेखा अच्छी लंबाई में है, लेकिन जीवन रेखा भी आगे चलकर ओवरलैपिंग को दर्शा रही है। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आप देख पाएँगे कुछ इस तरह से चलती हुई यहाँ पर आकर यह आपको ओवरलैपिंग से आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। बीच में इस तरह की ओवरलैपिंग होना अगेन लगभग 50 से लेकर 55 के आसपास की एज में पहुंचकर कुछ हेल्थ इश्यूज को इंडिकेट करता है, जबकि इनकी एज लंबी रहने वाली है, लगभग 75 से 80 के बीच की एज रहने की संभावनाएँ काफ़ी प्रबल रहेंगी। अगर हम बात करें यहाँ पर इनकी मंगल रेखा की तो आप देखेंगे इस एरिया में आपको एक लाइन नजर आएगी। इस रेखा को मार्स लाइन यानी मंगल की रेखा कहा जाता है। हाथ में अगर मंगल की रेखा मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी अर्जित कर पाने में, यानी रियल एस्टेट ऐसी व्यक्ति अपने जीवन में बना पाते हैं, अच्छी प्रॉपर्टी ऐसी का सुख ऐसे व्यक्ति को मिलता है। लेकिन मंगल रेखा होने से थोड़ा अग्रेशन भी बढ़ता है, ऐसे व्यक्ति थोड़े से अग्रेसिव नेचर के, थोड़े गुस्से वाले स्वभाव के भी देखने को मिलते हैं। अगर हम इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की बात करते हैं तो आप देखेंगे इनकी हथेली में यह वाला एरिया आपको काफी उभरा हुआ नजर आएगा और हाथ में शुक्र पर्वत का होना इंडिकेट करता है, शुक्र पर्वत का उभरा हुआ होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में हर तरह की सुविधाएँ रहेंगी, हर तरह के सुखों को ऐसा व्यक्ति एंजॉय कर पाता है। यहाँ पर कुछ बारीक वरी लाइंस मौजूद हैं जो बेवजह की चिंताएँ नेटिव को देती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऐसी हल्की रेखाएँ जिसकी वजह से नेटिव को पारिवारिक चिंताओं का सामना भी करना पड़ता है। कई बार नेटिव की फैमिली लाइफ में थोड़ी डिस्टर्बेंस इन रेखाओं की वजह से आ जाती है। ओवरऑल यहाँ पर काफ़ी अच्छी रेखाएँ हैं और यह मेरे एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए संपर्क करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।